हेलो एवरीवन, मैं आज आप लोगों को Basu and Dutta class twelve का chapter eight accounting for share capital का थर्टी फाइव नंबर का सम्स करने जा रही हूँ, Z Ltd वाला। इसमें आप लोगों को फर्स्ट टाइम मेरे वीडियो में कॉल्स इन advance वाला मैं ये सम अपलोड करूँगी। मैं अभी तक कॉल्स इन advance वाला सम अभी तक अपलोड नहीं की थी। इस वीडियो में मेरा आप लोग कॉल्स इन advance वाला सम समझिएगा। और एक बात, अगर calls in arrear, security premium, discount on issue of share और allotment equity share, forfeited, री इशू, ये सब अगर आप लोग को कुछ ये सब का वीडियो चाहिए तो ये सब वीडियो के लिए मेरे प्रीवियस जितने भी वीडियो हैं इस चैप्टर के सभी को आप लोगों को देखना होगा, क्योंकि पार्ट वन वीडियो में मैंने डिस्काउंट बताया है, तो सेकंड वीडियो में मैंने सिक्योरिटी premium, थर्ड वीडियो में कॉल्स इन एरियर, फोर्थ वाले में फॉरफिटेड, री इशू, ये सब, और फिफ्थ सिक्स वाले में मैंने बैलेंस शीट, कैश बुक भी खोलना प्रिपेयर सिखाया है। तो ये सब सारे वीडियो आप देख लीजिएगा, तभी ये भी सम्स बनाइएगा, क्योंकि अब मैं इस वीडियो में आप लोगों को आज कॉल्स इन advance समझाने वाली हूँ। सबसे पहले तो आप ये समझिए कि कॉल्स इन advance क्या है। देखिए, सबसे पहले कॉल्स इन एरियर जब कब होता है, जब आपका शेयर फेल हो जाता है, मतलब आपका शेयर जो इशू किया गया वो रिटर्न आ जाए या फिर फेल हो जाए, मतलब वो रिसीव ना किया जाए, ये वो छूट जाए, ये सब में आपको कहा जाता है कि शेयर फेल हो गया, तब वो कॉल्स इन एरियर होता है। उसी तरह से अगर आपका शेयर पे हो जाए, शेयर होल्डर सिक्स हंड्रेड या वन हंड्रेड जितना भी शेयर है वो पे कर दे, मतलब वो शेयर फेल ना हो, तो उसे हम लोग कहते हैं कॉल्स इन advance. और वो पहले ही एडवांस के रूप में वो शेयर पे किए जाते हैं, तभी तो नाम पड़ता है कॉल्स इन advance. ओके, तो उसमें कुछ चेंजेस नहीं है। वहाँ फेल हो जाता है तो कॉल्स इन एरियर, यहाँ पे हो गया एडवांस के रूप में तो ये कॉल्स इन advance हो गया। और अच्छे से इंट्रोडक्शन जानने के लिए मेरा पार्ट वन वीडियो देखिएगा, तो आपको और अच्छे से क्लियर समझ में आएगा कि ये क्या है, कॉल्स क्या है, कॉल्स इन advance क्या है। उसमें मैंने पार्ट वन वीडियो में क्लियर ही बताया है, यहाँ में मैंने जस्ट शॉर्ट में आप लोगों को बता दिया, ठीक है। तो कॉल्स इन advance क्या है कि आपका शेयर फेल जब नहीं होता है, वो पे हो गया पहले ही एडवांस के रूप में, तो उसे हम लोग कॉल्स इन advance कहते हैं। और वो हमारा किस तरह से होगा, कैसे होगा, वो मैं आप लोगों को सब में बताऊंगी। और अच्छे से अच्छे से अगर डिटेल से जानना है तो मेरा पार्ट वन वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा, उससे आप लोगों को क्लियर हो जाएगा। और अगर सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से जानने हैं तो मेरे सारे वीडियो देखिए, क्योंकि सब वीडियो में मैंने अलग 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 कुछ ना कुछ यूनिक चीज़, मतलब जैसे फॉरफिटेड हुआ, कॉल्स इन एरियर हुआ, तो सब अलग अलग वीडियो में मैंने अच्छे से कॉन्सेप्ट वाइज समझाया है, उसे देखते हुए ये सब करिएगा। तो चलिए हम लोग सम करते हैं। Start now. Thirty five number sum, Z Ltd।
देखिए Jain limited issued fifty thousand equity share of rupees ten each, ठीक है, दस रुपया करके है, premium है आपका दो पर शेयर, ठीक है, premium हो गया, मतलब आपको मैंने पहले भी बताया था premium हो जाता है तो दस दो बारह आपके टोटल हो गया। Application तीन रुपया है, allotment में premium इंक्लूडिंग है छः, तो दो, दो तो premium है, मतलब चार हो गया allotment, दो premium. First and final call एक साथ ही दिया है तीन रुपया, तो तीन कितना हो गया यहाँ पे देखिए छः तीन नौ तीन बारह, टोटल बारह हो गए, दस और दो बारह, तो बारह होने चाहिए थे फेस वैल्यू रुपीस, तो वो आपके हो गए, ठीक है। अब चलिए देखिए application were receive for sixty thousand shares, साठ हज़ार शेयर application रिसीव हुआ है। Excess application money was refunded. मैंने लास्ट वीडियो, इसके पहले वाले वीडियो में मैंने एक्सेस मनी रिफंडेड भी बताया था कि जब ये आता है तो टू बैंक होता है, वो आप इसके पहले वाले वीडियो में मेरा देख लीजिएगा, मैंने रिफंडेड बताया हुआ अच्छे से। One share holder holding four hundred share paid the first and final call. ये देखिए एक शेयर होल्डर है जो चार सौ शेयर पे कर दिया first and final call में इन एडवांस, इसका मतलब कॉल्स इन एडवांस। अगर यहीं पे हुआ तो नॉट पे या फिर नॉट रिसीव या फेल ऐसा कुछ लिख दिया था तो क्या होता, कॉल्स इन एरियर, मतलब वो फेल हो गया, ठीक है। Along with the allotment money another share holder six hundred से fail to pay the first and final. देखिए पहला हुआ चार सौ पे एडवांस के रूप में, छः सौ हो गया fail first and final call पे, मतलब कॉल्स इन एरियर भी आएगा और कॉल्स इन एडवांस भी आएगा, ठीक है। चार सौ कॉल्स इन एडवांस और छः सौ करके calls in arrear, okay. All other dues on share were realised in timely, so necessary journal entry in the books of Jain limited. मैंने इसके पहले वाली वीडियो में आप लोगों को बैलेंस शीट सिखाया, कैश बुक भी करना सिखाया है, इसका पहले वाला वीडियो मेरा ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। लास्ट क्लास मतलब लास्ट वीडियो जो इसके पहले वाले वीडियो है, इस वीडियो में मैंने मैं सिर्फ जर्नल बनाऊँ बताऊँगी और कॉल्स इन एडवांस और बाकी सब जो जो है वो, ठीक है। यूनिक आपका नया इसमें कॉल्स इन एडवांस ही होगा। तो चलिए अब हम लोग सम में चलते हैं। ये रहा आपका sum. In the books of Jain limited journal date particulars ledger folio debit credit rupees rupees, ठीक है। सबसे पहला जर्नल आपको तो पता है रिसीव का होगा। मैं इक्विटी नहीं लिखती हूँ, आप इक्विटी हर जगह लिख लीजिएगा, equity share application, equity share allotment, equity share application, ये सब मैं नहीं लिखती हूँ। इक्विटी मेरा वर्ड हर जगह छूटा हुआ है, आप ज़रूर लिख लीजिएगा, ठीक है। डेट अगर रहेगा तो दीजिएगा, डेट नहीं रहेगा तो मत दीजिएगा, लेकिन आपको कॉलम ये देना पड़ेगा, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क दे दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए बैंक अकाउंट डेबिट टू, मैंने टू भी नहीं लिखा है, देखिए टू equity share application होगा, ठीक है। मैंने शॉर्टकट में लिखा, आप समझ जाइए। Bank account debit to equity share application account कितना हो जाएगा ये देखिए, साठ हज़ार करके रिसीव हुआ था, application आपका तीन है, ठीक है। ये इशू मत ले लीजिएगा, जो रिसीव बोला है वही लीजिएगा। साठ और तीन कितना हो गया, एक लाख अस्सी हज़ार, ये रहा, ठीक है। साठ हज़ार इंटू थ्री एक लाख अस्सी हज़ार। Narration being equity share application money received on sixty thousand share at the rate of three per share. क्यों साठ हज़ार ली? क्योंकि रिसीव का ही जर्नल होता है bank account debit to equity share application, इसलिए साठ हज़ार ही लीजिएगा, भूल से पचास हज़ार इशू का मत ले लीजिएगा, ठीक है। चलिए दूसरा जर्नल क्या है ट्रांसफ़र का, equity share application account debit to bank account. क्यों आया टू बैंक? क्योंकि यहाँ पे रिफंडेड है। मैंने इसके पहले वाले वीडियो में आपको बताया था, ये जर्नल आप अलग से भी दे सकते हैं, नहीं तो इसके साथ दे सकते हैं। आप कैपिटल के नीचे टू बैंक भी लिख सकते हैं रिफंडेड वाला, तो आप या तो एक साथ लिख दीजिए या तो इसमें लिखिए, अलग लिखिएगा। तो देखिए equity share application account debit to bank account, ठीक है। कितना शेयर रिफंडेड हुआ है देखिए, साठ हज़ार का रिसीव था, पचास हज़ार ही इशू हुआ, मतलब दस हज़ार का डिफरेंस हुआ ना, साठ हज़ार में से पचास हज़ार गया तो दस हज़ार, दस हज़ार आपका रिफंडेड हो गया, वही दस हज़ार ये रहा। Being share application excess money refunded on ten thousand share at the rate of three per share, क्योंकि application का थ्री रुपीज़ ही करके था ना, ये देखिए application का तीन रुपया करके, तो वही दीजिएगा तीस हज़ार, दस हज़ार इंटू थ्री तीस हज़ार, ठीक है। थर्ड जो जर्नल होगा ये रिफंडेड का हुआ, अब हुआ ट्रांसफ़र का equity share application account debit to equity share capital account. अगर ये जर्नल आप इसमें मिलाना चाहते हैं तो क्या हो जाएगा, टू बैंक अकाउंट, तो बैंक की जगह पे यहाँ तीस हज़ार, यहाँ हो जाएगा एक लाख साठ, नहीं हाँ पचास हो जाएगा, एक लाख पचास हज़ार, तो आपका ये तीस हज़ार और ये टोटल एक लाख अस्सी हज़ार, ठीक है। अगर एक साथ देते हैं तो, अगर एक साथ नहीं देते तो अलग अलग इस तरह से। देखिए ये रिसीव का, ये एक्सेस मनी रिफंडेड, अब ये होगा इशू का, तो equity share application to equity share capital, जहाँ कैपिटल होता है मैंने बताया था वहाँ पे एक लाइन जुड़ जाता है नरेशन में, being equity share app money transfer to equity share capital account on fifty thousand, क्योंकि साठ हज़ार आपका रिसीव था, पचास हज़ार आपको क्या बोला था इशू, तो ये पचास हज़ार, ठीक है, दस हज़ार का तो आप यहाँ दिखा दिए हैं, तो पचास हज़ार shares, shares at the rate of three per share as per board resolution number dot dot dated dot dot. जब भी कैपिटल आएगा तभी ये लाइन जुड़ जाता है नरेशन में, ठीक है। तो चलिए, तो हो गया तीस हज़ार, सॉरी पचास हज़ार शेयर इंटू थ्री, तो कितना हो गया एक लाख पचास हज़ार।
तो दोनों को मल्टीप्लाई किया एक लाख पचास हज़ार। अगर ये साथ में देते हैं तो यहाँ पे टू बैंक में यहाँ तीस हज़ार हो जाएगा, तो एक लाख पचास और तीस, एक लाख अस्सी टोटल यहाँ हो जाएगा। ये जैसे है वैसे ही रहेगा, ठीक है। तो ये तीनों हो गए, ये आपका रिसीव, ये एक्सेस मनी रिफंडेड, ये ट्रांसफ़र, ठीक है। इसमें साठ हज़ार शेयर करके इसमें दस हज़ार डिफरेंस, और पचास हज़ार जो बचा शेयर वो इसका इशू। अब पचास हज़ार लेके ही करना है। चलिए अब दूसरा में allotment में आते हैं। Allotment में आपको बोला था इंक्लूडिंग है premium, ये देखिए अलॉट इंक्लूडिंग premium सिक्स। तो सबसे पहले आपको बताया था कि ये जर्नल होने के बाद आपका जितना जर्नल आएगा पहले ट्रांसफ़र जर्नल फिर रिसीव, मतलब पहले कैपिटल वाला जर्नल फिर बैंक वाला, उसके बाद से सब में। तो चलिए ये देखिए equity share allotment account debit to equity share capital to security premium, क्योंकि सिक्योरिटी premium मैंने बताया था पे सिक्योर सेकंड या थर्ड वीडियो में कि कैपिटल के नीचे ही आता है, ठीक है। तो ये allotment हो गया, ये कैपिटल, अब कैपिटल आएगा पहले, बैंक रिसीव जर्नल अब पीछे जाया करेगा सब में, ठीक है। हमेशा क्या होता है ना, पहला जर्नल जो होता है application का उसमें बैंक का जर्नल पहले आता है रिसीव वाला, उसके बाद ट्रांसफ़र का जर्नल मतलब कैपिटल वाला। लेकिन उसके बाद से जितने आप करिएगा first call second call third call allotment जितना भी कीजिएगा सब में आपका पहले कैपिटल का जर्नल फिर बैंक का, मतलब पहले ट्रांसफ़र वाला जर्नल फिर रिसीव वाला जर्नल, ठीक है, ऐसे होता है। तो चलिए ये सब मैंने अच्छे से बताया हुआ है पिछले वीडियो में, कॉन्सेप्ट क्यों होता है ऐसा वो भी मैंने बताया हुआ है, आप वो सब देख लीजिएगा जर्नल अगर अच्छे से कॉन्सेप्ट वाइज समझना चाहते हैं तो मेरा वो वीडियो सब देख के ही करिएगा। यहाँ तो मैं शॉर्टकट में बता रही हूँ क्योंकि मैंने ये सब पहले ही बता चुका है। <clears throat> तो चलिए देखिए, तो हो गया कितना आपका पचास हज़ार करके अब लेना है हम लोग को, इशू शेयर्स ले नहीं लेना है, तो पचास हज़ार शेयर लिए, टोटल आपका यहाँ पे allotment छः था, ये देखिए छः, तो पचास हज़ार छः कितना हो गया तीन लाख। कैपिटल कितना हुआ, क्योंकि दो इसमें ढुका हुआ था premium, इसीलिए दो, पचास हज़ार दो कितना हो गया एक लाख, पचास हज़ार इंटू चार, छः में से दो तो premium था तो चार आपका कितना हो गया कैपिटल, मतलब बीस लाख, बीस लाख, दस लाख, तीस लाख टोटल, ठीक है। ये हो गया। Being share application money due on fifty thousand share at the rate of six per share and security premium on fifty thousand shares at the rate of two per share as per board resolution number dot dot dated, क्योंकि कैपिटल आया है तो ये लाइन आएगा ही, और पूरा इन्फॉर्मेशन दे दीजिएगा। और हाँ, एग्जाम में देखिएगा कि अगर आपको बोल दे कि नरेशन में नॉट नेसेसरी तो मत नरेशन लिखिएगा, ठीक है। <clears throat> चलिए अब हम लोग करेंगे रिसीव वाला allotment का, तो bank account debit to equity share allotment, ठीक है। ध्यान दीजिए अब यहाँ पे इसके नीचे हमेशा हम लोग का कॉल्स इन एरियर बैंक के नीचे होता था, मतलब डेबिट में बैंक के नीचे कॉल्स इन एरियर हम लोग लिखते थे फेल वाला। अब हमारा कॉल्स इन एडवांस है, इसीलिए हम लोग लिखेंगे इसके नीचे allotment के नीचे टू कॉल्स इन एडवांस, ठीक है। क्या होगा journal, bank account debit to equity share allotment account, मैंने इक्विटी नहीं लिखा है, आप लिख लीजिएगा टू कॉल्स इन एडवांस, ठीक है। किसके नीचे, बैंक वाले में ही होगा, लेकिन अब वो क्रेडिट हुआ करेगा, ओके। अब ध्यान दीजिए, तो यहाँ पे आपका होगा कैसे, कितना करके शेयर था, देखिए चार सौ शेयर बोला है, ठीक है, ठीक है। अब चार सौ शेयर में आपको बोला है ना along with the allotment money, इसीलिए allotment पे किए हैं। चार सौ करके आप लीजिएगा, कहाँ पे गया, ये रहा चार सौ इंटू आपका कितना हो गया ये, हम्म, देखिए तो ये जो है आपका four hundred calls in advance allotment पे, तो वो कितना होगा, फोर हंड्रेड इंटू थ्री होगा। अब आप कहिएगा कि ये थ्री क्यों हुआ, four hundred into three twelve hundred होता है, मतलब कॉल्स इन एडवांस आपका ट्वेल्व हंड्रेड है, ठीक है। कैसे ट्वेल्व हंड्रेड आया, फोर हंड्रेड इंटू थ्री। अब आप फोर हंड्रेड तो समझ गए होंगे कि यहाँ पे फोर हंड्रेड है आपका, ये देखिए, लेकिन थ्री क्यों आया तो बता रही हूँ। आप कर किसमें रहे, allotment पे कर रहे हैं, तो आप allotment पे एडवांस ले रहे हैं, तो एडवांस आप किसका ले रहे होंगे, उसके नीचे वाले का ही पहले एडवांस लेंगे, मतलब फर्स्ट एंड फाइनल कॉल का कितना है, थ्री है ना, तो इसका देखिए यहाँ पे बोला है, इसीलिए first and final call in advance along with the allotment money, मतलब हम फर्स्ट एंड फाइनल कॉल का एडवांस हम किस में ले रहे हैं, allotment पे। तो allotment का हम क्यों लेंगे ये रुपीस, हम किसका लेंगे, फर्स्ट एंड फाइनल कॉल का ही लेंगे। एडवांस तो पहले लिया जाता है ना, पिछले वाले, मतलब जैसे कि कल आज हमको कुछ काम है तो हम क्या करते हैं, एडवांस का पैसा लेते हैं, तो वही हम क्या किए, फर्स्ट एंड फाइनल कॉल का जो पैसा था वो एडवांस के रूप में हम allotment के टाइम में लिए हैं, तो उसका ही रुपीस आपको फॉलो करना पड़ेगा फर्स्ट एंड फाइनल कॉल का, इसलिए मैंने थ्री लिया है, ठीक है। यहाँ बोल भी दिया इसलिए लाइन ठो। तो आप क्या कर रहे हैं यहाँ पे फर्स्ट एंड फाइनल, यहाँ जो कॉल्स इन एडवांस लिखिएगा four hundred into three, three कहाँ से आया, फर्स्ट एंड फाइनल कॉल का रुपीज़ है, तो हो जाएगा four into three twelve hundred, ठीक है। Allotment पे तो आपको पता ही है क्योंकि तीस हज़ार होगा, कैसे होगा, वही छः इंटू पचास हज़ार, तो कितना हो गया तीन लाख तीस हज़ार नहीं तीन लाख, वही जैसे इसमें था सेम पचास हज़ार इंटू छः तीन लाख, और ये बारह सौ कॉल्स इन एडवांस टोटल इन दोनों को ऐड करके आपका हो गया तीन लाख बारह सौ, ठीक है।
ये हो गया। अब चलिए दूसरे वाले में, ये हो गया आपका allotment ख़त्म। अब हम आएंगे first call and final call जो है वो, ठीक है। First call and final call लिखिए, या फिर मैंने हल शॉर्टकट में फाइनल कॉल जस्ट लिख दिया है। आप first call and final call दोनों ही लिखिएगा। तो नेक्स्ट जर्नल क्या होगा, equity share first and final call account debit to equity share capital मैंने मिस हो गया, यहाँ पे फर्स्ट भी मिस हुआ है, आप लिख लीजिएगा। देखिए ध्यान से सुनिए, equity share first and final call account debit to equity share capital account, ठीक है। तो चलिए अब being share first and final call money due on fifty thousand share at the rate of three per share, three ही था ना, और ये कैपिटल है यहाँ पे मेरा मिसिंग है, as per board resolution number dot dot dated, ठीक है। ये हो गया आपका ट्रांसफ़र वाला जर्नल पहले, क्योंकि मैंने बोला ही तो पहले ट्रांसफ़र होगा फिर रिसीव। तो पचास हज़ार इंटू थ्री कितना हो गया, एक लाख पचास हज़ार, थ्री ही करके था ये देख लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट जर्नल हो गया ये, ये जर्नल तो आप समझ गए होंगे। Bank account debit calls in arrear, क्यों कॉल्स इन एरियर आ गया, क्योंकि यहाँ बोला हुआ है फर्स्ट एंड फाइनल कॉल पे फेल किया था, ये देखिए सिक्स हंड्रेड अनदर शेयर होल्डर था एक, another share holder six hundred share fail to pay first and final call, इसीलिए फर्स्ट एंड फाइनल कॉल तो यहाँ तो सेम है, एक ही है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे शॉर्टकट में लिखा है, आप एक ही में लिखिएगा, अलग अलग मत लिख दीजिएगा, इसलिए कॉल्स इन एरियर आया। तो कॉल्स इन एरियर आपका सिक्स हंड्रेड करके था, ठीक है, और आपका तीन रुपया करके था फर्स्ट एंड फाइनल कॉल का, तो इसलिए सिक्स हंड्रेड इंटू थ्री हो गया अट्ठारह सौ कॉल्स इन एरियर, क्लियर। अब यहाँ ध्यान दीजिए, और चार सौ आपका कॉल्स इन एडवांस जो आप पहले ही एडवांस दे दिए थे, इसका वाला है फर्स्ट एंड फाइनल कॉल का एडवांस आप allotment पे दे दिए थे, वो चार सौ इंटू थ्री, क्योंकि फर्स्ट एंड फाइनल कॉल का रुपीज़ तो तीन ही था, तो तीन ही करके ना पे दी, यहाँ पे दिए थे बारह सौ, तो वो बारह सौ आप यहाँ पे, यहाँ पे दे दीजिएगा, चार सौ इंटू थ्री बारह सौ। इस बार आपका कॉल्स इन एडवांस डेबिट हो गया, क्योंकि उस टाइम आपका क्रेडिट हुआ था, क्योंकि आप एडवांस के रूप में लिए थे, ठीक है। यहाँ आप दे चुके हैं इसीलिए डेबिट हुआ। तो bank account debit, calls in arrear account debit, calls in advance account debit to equity share first and final call account. मेरा इक्विटी छूटा है, फर्स्ट छूटा है, to equity share first and final call account, ठीक है। एक लाख पचास हज़ार ही होगा ये टोटल, यहाँ पे पचास हज़ार इंटू थ्री एक लाख पचास हज़ार। और यहाँ कैसे होगा देखिए, चार चार सौ तो आपका बारह सौ तो होगा ही, जो अब आप एडवांस में दिए थे ये बारह सौ, चार सौ इंटू थ्री बारह सौ, छः सौ आपका फेल हुआ है इंटू थ्री ही होगा, तीन रुपया ही है फर्स्ट टाइम फाइनल कॉल का, तो अट्ठारह सौ ये हुआ। तो बस इस एक लाख पचास हज़ार में इन दोनों को माइनस कीजिए तो जितना भी बचा डायरेक्ट अमाउंट भी दे सकते हैं, और नहीं तो आप शेयर में माइनस कर लीजिए। ये छः और चार कितना हो गया एक हज़ार, तो पचास हज़ार में एक हज़ार आपका शेयर चला गया, तो बचा कितना forty nine thousand into three, क्योंकि ये फर्स्ट टाइम फाइनल कॉल का तो तीन ही था, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई कीजिए तो भी इतना आ जाएगा। नहीं तो इससे आपका इस अमाउंट से इन दोनों को माइनस करके भी निकाल सकते हैं। नहीं आपको इस तरह से समझना है तो समझिए पचास हज़ार में एक हज़ार चला गया तो forty nine thousand into three तो one lakh forty seven thousand, ये तीनों ऐड करके इतना ही जाएगा। और ये पूरा narration, being share final call money receive on forty nine thousand share at the rate of three per share, calls in advance money six hundred shares three per share, calls in arrear, sorry advance नहीं arrear money six hundred share at the rate of three per share. And advance का भी लाइन आप जो ऊपर लिखे वो भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका जर्नल। अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। Thank you.